इस वीडियो में हम जानेंगे कि गूगल क्रोम में लिखा हुआ या सर्च किया हुआ कैसे डिलीट करें। अगर आपने भी गूगल क्रोम में कई सारी चीज़ें सर्च करी हैं, लिखी हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने लिखा है, तो उसको कैसे डिलीट करें, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में गूगल क्रोम को ही ओपन करना है। तो गूगल क्रोम को ओपन करिए, आपके पास ऐसा पेज आएगा। आपको ऊपर तीन डॉट मिलेगी, आपको इस पर टच करना है। आपको मिलेगा यहाँ पे एक ऑप्शन जिसका नाम होगा हिस्ट्री। तो हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे आइए, आपको इस पर टच करना है। आप ऐसे पेज पे पहुँचोगे। जो भी आपने चीज़ें सर्च करी हैं आ जाएंगे। अगर आपका कोई काम का है देख लीजिए, वरना आपको सारी यहाँ पे डिलीट करनी पड़ेगी। सारे डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लियर ब्राउजिंग डाटा पे टच करना है। आपको यहाँ मिलेगा बेसिक, इस पे रहिएगा, एडवांस पे मत जाइएगा। आपको मिलेगा यहाँ पे टाइम रेंज, आप कब से कब तक के डिलीट करना चाहते हो। मान लीजिए आपने 24 घंटे के अंदर कोई गलत चीज़ें यहाँ पे सर्च करी है तो आप 24 घंटे की कर सकते हो, बाकी छोड़ सकते हो। पर मैं चाहता हूँ कि मैंने अब तक जो भी करा है यानी ऑल टाइम का डिलीट हो जाए, तो मैं ऑल टाइम पे टच करूँगा। यहाँ पे टिक मार्क कर दीजिएगा, क्लियर डेटा कर दीजिए और क्लियर कर दीजिए। एक बार में ना हो तो दो तीन बार करिएगा और आपकी जो हिस्ट्री है वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, कोई सवाल है कमेंट करें।